जैसा कि आप सभी जानते हैं लोगसभा के बारे में जिसको house of people भी कहा जाता है और इसको lower house भी कहते हैं लेकिन मैं यहां यह simple बातों के बारे में discuss नहीं करूँगा मैं एक system के बारे में बताना चाहूँगा कि यह जो system क्या होता है election में किस तरह से लोगसभा में लोग elect होके जाते हैं और क्या उसका procedure है तो इसका start में करना चाहूँगा कि जब हमारा constitution में जब जनुरी 1925 को जब लागू हुआ तो उसमें यह decide किया गया था है आर्टिकल 79 में यह decide किया गया था कि हमारा यह हमारे देश में पार्लियम्ट होगी उस पार्लियम्ट के तीन integral part होंगे उस तीन integral सब्सक्रणाब कर्याद करें लोग सब्सक्राइब करें तो अब आपको मैं बताना चाहता हूँ कि जब अपनी बाता था ऐग करें लोग सब्सक्राइब में जो माक्समम सीट्स होंगी वो कितनी सीट्स होंगी वो 552 सीट्स की बात की गई थी कि 552 होंगी और उसमें ऐसा था कि 550 जो होंगे उन 552 में वो क्या होंगे कि हो फाइफेटी जो होंगे वो एलेक्टेट होंगे मतलब उनका इलेक्शन होगा और वो एलेक्शन से आएंगे जैसे कि आप यहां पर देख रहे हों कि है 550 है यह 550 뛰 कि थो आएगे थीक है अब उन एलेक्शन में ऐसा बोला गया कि वो 530 जो है अब 50 gr Licata यह तो बात है यह आज के प्रेजेंट डेट की बात मैं कर रहा हूं और प्रेजेंट भी नहीं कहेंगे आप इसको क्योंकि जो अभी आपको पता होगा 104th Constitution Amendment Act आया है उसमें जो आर्टिकल 331 है वो उसमें जो एंग्लो इंडियन कम्यूनिटी का रिप्रेजेंटेशन की बात की जाती है कि प्रेजेंट जो नॉमिनेट करते हैं तो वो अबॉलिश कर दिया गया है तो तो आज की देट पे अगर हम बात करें तो आज की डेट पे 550 में 50 ज्वण ए extrêmement 450 बेमब्र होंगे लोगसवा में और उन में से 530 जो हे वो स्टेट्स से लिये जाएंगे और 20 ले जाएंगे यूनियन टरिट्री से यह गासमलम लिमित है मतलब किसे ज्यादा नहीं हो सकता इस इन शारह या opens trilogy 1 हो जाए या 25, continuing 55 यहुत और 50 यह प्रिजेंट का मैंने आपके सामें रखा हुआ है लेकिन जब हमारा Constitution बना था 26 जनवरी 1950 में जब लागू हुआ था तब ही डिसाइड था कि हमारा जो आर्टिकल 81 में तब बोला गया था कि maximum limit जो होगी वह 500 होगी 500 मतलब अभी जो आप देख रहे हो कि 550 है उस समय ऐसा था उस समय तो यूनियों ट्रेटरी होती ही नहीं थी उस समय का classification में अपने next video में बता हुआ कि उस समय जब हमारे वियासते थी तो उस समय क्या था लेकिन उस समय एलेक्शन जब हुए जनरलेक्शन हुए 1951 में 1952 में और तब यह Constitution में लिखा जा जुगा था कि maximum 500 होगे तो उस समय 500 हो गए लोगसभा में 1952 में 497 सीट्स जो थी वह जब 1952 में जो पहली बार लोगसभा constituent होके बनी को स्ट्रीश की गई जब पहली लोगसभा गटित की गई तब क्या हुआ कि 497 सीट्स थी उसके बाद समय समय पर ऐसा देखा गया कि नावंबर 1956 में जब री जानी चाहिए इसी तरह से और भी कुछ अमेंडमेंट्स हुए तो यह अमेंडमेंट्स होने के बाद आप देख पा रहें कि आज की कंडिशन में आज की देट पर हम देखते हैं तो हम देखते हैं कि maximum 550 है और टू का जो स्टेट सा नॉमिनेटेट नॉमिनेटेट जो एंग आज की देख पर आप पाएंगे कि यह हमारे जो 550 में आप पाएंगे कि हमारे 550 में 530 स्टेट्स के तो हमने फुल ले रखें लेकिन जो योनियन टरिट्री से 20 लेते हैं उस 20 में से हमारे पास सिर्फ 13 सेवन सीट्स हमारी वेकेंट है सीट्स वेकेंट कि इस ऐसा क्यूं हुआ कि से इसका एक रीजन यह है कि हमारा प्योंके है पाकिस्तान अक्यूपैट कास्मीर है वहां पे हमारे कुछ कॉंस्टिवेंसी नहीं बन पाई है तो इस वज़ेसे से सेवन सीट्स हैं और कुछ चुप चुटी हैं जहां पर सीट्स लाए जाती है लेकिन पीओ के एक रीजन है इसका और उसके बाद हम और बात करेंगे कि जब आज की डेट में बात हो रही है कि 550 है कि 550 है जो अगर कोई यह चाहे कि यह नंबर बढ़ जाया सीट्स का लोगसावा में तो उसक कि अगर स्पेशल मेजरेटी के बारे में मैं आपको बताऊँ कि क्या होती है स्पेशल मेजरेटी और कॉंसिट्यट्यशन आमेंड्मेंड में प्रॉसेस क्या होती है यह जाएंगे लेकिन आप यह याद रखे कि आज की रेट पे जो 550 सीट है अगर हमें कभी बढ़ाना हो तो हमें constitution amendment की जरुत होगी जैसा कि मैं यहां पे आप देख पा रहे हैं कि मैंने लिखा हुआ है constitution amendment की जरुत होगी अगर हमको बढ़ाना होगा और यह चीज में लिखे हुई है कि यह जो नॉमिनेशन का जो क्लॉस था वह अगर ऐसा लगता है कि एंगलो इंडियन कम्यूनेटी का प्रेजेंटेशन नहीं है लोगसभा में तो वह प्रेजिडेंट दू सीट्स रिजर्व रहती है अप टू सीट्स तक एंगलो इंडियन को नॉमिनेट कर सकता है अब मैं बात करना चाहोगा कि यह जो लोगसभा के से रिलेड़ जो आर्टिकल है वह आर्टिकल 81 है ठीक है वह है आर्टिकल 81 जिसमें हम कम्पोजिशन और लोगसभा के बारे में बाग करेंगे जो की बड़ा कॉंप्लेक्स टॉपी है लोगों के यूटूब पे इस तरह के वीडियो नहीं ह है आपको कहीं नहीं मिलेगा ऐसा यूटूब में इस तरह का वीडियो जिसमें एक्स्प्लेइन किया गया हूँ कि किस तरह से लोगसभा का कम्पोजिशन होता है तो आर्टिकल 81 में आप देखोगी कि तीन क्लॉजे से हैं आर्टिकल 81 1 2 & 3 आर्टिकल 81 1 के वी जो इह पार् जैसा कि मैंने आपको एक्स्प्रेंग कर दिया अब आर्टिकल 81 2 में एक कंटिक्शन दी गई है एक एक बताया गया है कि किस तरह से हर स्टेट को एक एलोकेशन दिया जाएगा लोगसभा में कि कितनी सीट्स वो रिप्रजेंट करेगा तो इसमें बात आया गया है कि दो त ये एनिफॉर्मिटी है वो बात कि गई है और ये ये उनिफॉर्मिटी पब्लेशन के बैसिस बेसिपरसड्न के पहली जो आर्टिकल 61 का टू सउक्लॉज ये बताता है वो कहता है कि योनिफॉर्मिटी एमंग इस्टीड वाइलै लोकेटिंग Сिट्ट की एछ स्टेट इट सीट देंगे MP को हम 48 सीट देंगे यह हमने जो डिसाइड किया कि 80 सीट और 48 सीट कैसे हमने डिसाइड किया तो यह एक यूनिफॉर्मटी होनी चाहिए कि जिसकी जितनी पॉपलेशन है उसी बेसिस पे हम उसको उतनी सीट दें इस तरह कि ऐसी बात की गई कि जैसे यूपी के सबसे बहुत काम होगी इस इस में अइसा है, जैसे लोग समझ सीट होती है, जैसे िइस फिगर में आप देख पा रहे हैं, जैसे माल लीजे यह तेक है, तिया हमारी योपी में यह कोई जगह है जोड़एं जैसे ये माल लिजे कि एर मेट और यह बनारस अर te यह भूंबं। trovन रच हैन STE करें कि यह फिर यह स्वाइट कॉइन्हें में तो हुआ है में तो इस योनिट को आप ये लोग इनको बोला जाता है टेरिटोरियल कॉंस्टिट्वेंसी, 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 तो जब आप Conceituency में Seats Lot करेंगे कि किसी Conceituency के लिए हम कितनी सीट देंगे या Conceituency का साइड जब बात हो तो यह साइड कि उसमें Uniformity होनी चाहिए कि जैसे Amati है आगा रहा है और यह बनारास है तो इन सब के Population Equal होनी चाहिए इसे बनाओ कि इनकी population equal हो और इनकी seeds भी equal हो या मतलब एक जसा हो कि आगर कि यह population जाना है तो इसमें 2 seeds हो और इनका ratio जो हो population का इनकी population और यह जो number of seeds यह जो रिश्की हो यह विदिन स्टेट कॉंस्टेट हो विदिन अब थूआउट इसेट आप इसको कहोगे तो इसी तरह इसमें population और नमबर और पॉप्लेशन और नमबर और इटमेट पॉप्लेशन और नमबर और सीड जो है यह कॉंस्टेंट होनी चाहिए कि अगर यूपी के पॉप्लेशन इस समय 20 करोड है तो इसमें जो सीड असी है तो इसी रेशियो में यहां पे भी पॉप्लेशन और उसका रेशियो यही वन इस्टू फॉर इस तरह से जैसे वन इस्टू फॉर आप गैस कर लो तो इस तरह से इसमें भी वन इस्टू फॉर आना चाहिए यह आर्टिकल िकलाश चूमें इसा लिखा है कि युनिफॉम्टी बहुत कंप्लेक्स है लोगों को नहीं समझ में आता है यह बाग कि किस तरह की वनिफॉरमिटी की बात की जा रही है कि जब जिस तरह से मनी यूपी एमपी का एच्जापर लेकर बता आए कि वीस करोड की पफॉपलेश यह बताया है कि पॉपलेंसिंट का क्या मतलब है अबुस्तियुक्तियुक्तियुक्तियुक्तियुक्तियुक्तियुक्तियुक्तियुक्तियुक्तियुक्तियुक्तियुक्तियुक्तियुक्तियुक्तियुक्तियुक्तियुक्तियुक्तियुक्तियुक्तियुक्तियुक्तियुक्तियुक्तियुक्तियुक्तियुक्तियुक्तियु सब्सक्राइब करें जो बात की गई है उसको बताया कि क्या कौन सी सेंसस को माना गया है तो आप देख पा रहे हो कि किस तरह से यहां भी मैंने लिखा हुआ है कि आर्टिकल 1 के जो एफ्टी 3 है इसके जो क्लॉस वन है इसने बताया है कि टूए में जो पॉपलेशन बट आया है उस पॉपलेशन में उन्यस सो एकत्र की सेंसस की बात की गई है अब आप कहा गए कि अभी तो 2011 के संसस चल रही है लेकिन यह पुरानी उस जमाने में संसस थी 54.81 करोड तो यह उस जमानी के संसस के बेसिस पर यह पोपलेशन पर अभी तक चला रहा है और यह हुआ क्या कि उस जमाने में यह 42nd amendment 1976 में फ्रीज कर दिया गया सिट्ट्रीज को स्टेट को कितनी सीट्स मिलेंगे और किस ही कह इसला किती सीट्स मेलेंगी, और किस काटिर्टिय मृपसरे मृप्लेशन को स्टेट्स को तो यह बोल लिया कि उन्हें से गत्तर के बार से अब यह एकता ही रहेगा अब आगे इसको 42nd amendment में ऐसा बोला गया कि अब आगे इसमें मैंने लिखा हुआ है फ्रोजन भाई 42nd amendment 1976 तो यह फ्रीज कर दिया गया था उसके बाद 84th amendment आया इसमें जब फ्रीज किया गया था तो इसको 2001 तक फ्रीज किया गया था लेकिन उसके बाद जब next आया 84th amendment तो उसने क्या किया इसको 2026 तक का यह एक्स्टेंड कर दिया कि अब यह जो है फ्रीज है यह 2026 तक रहेगा जैसे UP को 80 सीट MP को 40 सीट और यह सब फिक्स रहेगा अब बदला नहीं जाएगा 2026 तक तो आप जब 2026 तक तो बदला नहीं जाएगा इसका मतलब जब आप जब 1191 में अब जब सेंस्सेस weं बदलेंगा यह जो फ्रीज हटेगा तब ऐसा होगा कि जो आप यह देखते हों कि 550 and 550 से बढ़े यह लोग्साभाशी सब्सक्टें हैं 550 से बढ़ सकती है यह भी बढ़ सकता है और साथ में यह भी पर सकता है और तो प्रश्टिशन करना पड़ेगा तो बढ़ा तो आप चाजित्ता बढ़ा तो सब्सक्राइब कर दिया और प्रश्टिशन कर दो किसी को ज्यादा सीज़ देदी किसी को कम देदी यूपी को सब्सक्राइब कर दिया और बिहार को बढ़ा दिया और तमिलाडो घटा दिया इस तरह से आप कर सकते हो और इसका जो सब्सक्राइब था परेजन की बात की गहीं है इसमें बोला गया है कि जो यूंहिट होगी स्टेट के अदर छोडंच वोनिट्स होगी कांसी तरीट्रों कंसी कंसींट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्रेंशी होगी उसमें ऐसा बोला गया ऑनका जो डिवीजन है जैसे यह अब तरकी सेंसर को मानते हुए हमने अंडर अर्टिकल सोरी अंडर फोर्टी सेकेंड में 1976 में ऐसा बोला कि यह उन्निस सो एकतर के सेंसर को हम बेस मानेंगे हम इसको रिफरेंस चीट करेंगे और दो हजार तक हम फिक्स रखेंगे जैसे कि योपी को पहले आपके पच्चासी दी कि जो दूसरा अइमेंडमेंट आया गाना इसेंट कर दिया कि ठीक है कि उन्होंने रिफ्रेंस बाना कि अब इस बेसिस पे हम उसके टुक्ड़े करकर के यूडिट बना बना के ट्रिटोरियल कॉंसिट्योंसी बना देंगे यूपी में चोट चोटी कि आमेठी है बनाना सही है और उसके बाद 2026 अब क्या हुआ है कि 87th amendment आया उसके बाद 2003 में दो सा बाद इस तरह से आप 206 तक वह इतनी रहेंगे जैसे आप देख पाते होगी यूपी में आसी कॉंचिएंस्यी है पॉंपलेशन के एतना वे बढ़ जाए लेकिन हमने 2001 के basis पर सिफब कर रहा है कि 2001 पर ही रहेगा और उसी तरह MPA और किसी की प्रॉब्लेशन घट जाए कोई अकाल आजाए डिजास्टर आजाए बिल्कुल घट भी जाए तब यूपी में इतनी रहेगी असी रहे क्योंकि वह हमने फिक्स कर दिया 2001 के संसर्स पर अभ अगर किसी स्टेट में बिहार की फैर्टिल्टी रेट जादा है और वहां पर बच्चे बहुत जादा हो गए तो वह कहेगा कि मेरी को पॉब्लेशन के वैसे पे है तो मेरी सीट बढा दो और उधर केरला ने बहुत सारी पॉब्लेशन कंट्रोल टेक्निक लाई और उससे क करते हैं तो क्या हुआ कि उनकी सीट कम हो जाएगी और उसी टूटके मिल जाएगी बिहार को जाएगी बहुत कंट्रोवर्सी चली इस दाथ को लेकिस्टेट में अधबेद हुए तो उन्होंने क्या किया कि उनने सीट की सेंसर्स को फिक्स वाल लिया कि हम भी पॉब्लेश अधिन में तो तब की तब देखेंगे अभी उनने सीट के बेसिस पे हमने को लोग सबसेट कर दी है लोग सबसेट करती है तो एक सबस्क्राइब को जाएगा नियुक्त की सबस्क्राइब बात हो रहे हैं तो अब क्या होगा कि अग्रा का वी कॉंसिट्वेंसी होगी तो इसा किया जाएगा कि इसके बाउंडरी बढ़ा दी जाएंगे इसके लिए लिमिटेशन कमिशन भी बाद में बात करेंगे कि किसी कॉंसिट्वेंसी की कितनी बाउंडर होगी अब जैसे माल लीजए यहां पर अगर आमेंटी में पॉपलेशन घटके आँ चली गई तो इसके कॉंसिट्वेंसी का बाउंडरी बढ़ा देंगे ताकि यहां पर पॉपलेशन इसका रैस्यो बराबर रहे तो इस तरह से जैसा कि आप सबी जानते हैं लोकसभा के बारे में बताना चाहूंगा कि यह जो सिस्टम क्या होता है इलेक्शन में किस तरह से लोकसभा में लोग इलेक्ट होके जाते हैं और क्या उसका प्रोसीजर है तो इसका में स्टार्ट में करना चाहूंगा कि जब हमारा कॉंसिट्यूशन मना चब्भी जनुरी निसो बजास को जब लागू हुआ तो उसमें यह डिसाइड किया गया था कि हम पार्लियामेंट आर्टिकल 79 मे पार्लियामेंट होगी हुआ उस पार्लियामेंट के इंटेग्रल पार्ट हो गा था एक लोकसाओ फास deriv हो उब उसके बाद आर्टिकल 79 सब्सक्राइब करें सब्सक्राइब धित लोगसभा हुए कि लोगसभा लोगसभा में जो maximum seats होंगी वो कितनी seats होंगी वो 552 seats की बात की गई थी कि 552 होंगी और उसमें ऐसा था कि 550 जो होंगे उन 552 में वो क्या होंगे कि वो 550 जो होंगे वो elected होंगे मतलब उनका election होगा और वो election से आएंगे जैसे कि आप यहां पर देख रहे हों कि यह 550 है यह 550 election कि दुरू आएगे ठीक है अब उन election में ऐसा बोला गया कि वो 530 जो है अब 550 552 यह तो बात है यह आज के प्रेजेंट की बात कर रहा हूं और प्रेजेंट भी नहीं कहेंगे आप इसको क्योंकि जो अभी आपको पता होगा 104 Constitution Amendment Act आया है उसमें जो आर्टिकल 331 है वो उसमें जो एंग्लो इंडियन कम्यूनिटी का रिप्रेजेंटेशन की बात की जाती है कि प्रेजेंट जो नॉमिनेट करते हैं तो वो अबॉलिश कर दिया गया है तो तो आज की डेट पे अगर हम बात करें तो आज की डेट पे 550 डिसाइड है 550 एलेक्टेट मेंबर होंगे लोग सवा में और उन में से 530 जो है वो इस जादा नहीं हो सकता यह नहीं हो सकता कि आप सारे स्टेट से जो आप मेंबर आएंगे 531 हो जाए यह 21 हो जाए या 550 से अब चले जाए 551 और 52 हो जाए यह ऐसा नहीं होगा यह प्रेजेंट का मैंने आपके सामें रखा हूआ है लेकिन जब हमारा कॉंस्टुशन बना थ तब ही डिसाइड था कि हमारा जो आर्टिकल 81 में तब बोला गया था कि maximum limit जो होगी वो 500 होगी 500 मतला अभी जो आप देख रहे हो कि 550 है उस समय ऐसा था कि सिर्फ 500 maximum होगी क्योंकि उस समय ना states का concept था ना union territory का concept था उस समय तो union territory होती ही नहीं थी उस समय का classification में कि अपने next video में बता होगा कि उस समय जब हमारे वियासते थी तो उस समय क्या था लेकिन उस समय election जब हुए general election हुए 1951 में 1952 में और तब यह constitution में लिखा जा जुगा था कि maximum 500 होगे तो उस समय 500 हो गए लोगसभा में 1952 में 497 सीट जो थी वो जब 1952 में जो पहली बार लोगसभा constituent होके बनी बनी इस्टाविस की गई जब पहली लोगसभा गटित की गई तब क्या हुआ कि 497 सीट थी उसके बाद समय समय पर ऐसा देखा गया कि November 1956 में जब री ओगनाइजेशन ऑफ स्टेट्स हुआ तब देखा गया कि सीट से और बढ़ानी चाहिए इसी तरह से और भी कुछ करें कि आज की डेट पे और एक्जैट क्या चल रहा है तो आज की डेट पे आप पाएंगे कि यह हमारे जो 550 में 530 स्टेट्स के तो हमने फुल ले रखें लेकिन जो योनियन टरिट्री से 20 लेते हैं उस 20 में से हमारे पास सिर्फ ट्रीट सेवन सीटस हमारी वेकेंट है आप सिट्स वेकेंट अब आप यह सोचोंगे कि यह ऐसा क्यों हुआ कि सेवन सीटस वेकेंट हैं तो यह इसका एक लीजन यह है कि हमारा जो पा कियों कि पाकिस्तान उक्योपाइट कस्मीर है वहां पे हमारी कुछ कॉंसिट्वेंसी नहीं बन पाई है तो इस वज़े से यह सेवन सीट्स फैकेंट है और कुछ चुटी चुटी है जहां पे सीट्स रहे जाती है लेकिन पीयोग के एक रीजन है इसका और उसके बाद हम और बात करे हैंगे कि जब आज की डेट में बात हो रही है कि 550 हैं कि 550 हैं जो अगर कोई यह चाहेगी कि यह नंबर बढ़ जाए सीट्स का लोग सावा में तो उसके लिए क्या होगा हमारे कॉंसिट्यूशन में अमेंड्मेंट करना पड़ेगा और वो अमेंड्मेंड्मेंड जो होगा वो आर्टिकल 368 के अंगर होगा और special majority required होगी जिसके special majority के बारे में मैं आपको detail में कभी बताओ का कि क्या होती है special majority और constitution amendment process क्या होती है exact detail में हम बाद में जाएंगे लेकिन आप यह याद रखे कि आज की लेट पर 550 सीट्स हैं अगर हमें कभी बढ़ाना होगा 550 सीट्स को तो हमें constitution amendment की जरुत होगी जैसा कि मैं यहां पे आप देख पा रहे हैं कि मैंने लिखा हुआ है कि constitution amendment की जरुत होगी अगर हमको बढ़ाना होगा और यह चीज मैंने लिखे होगी है कि यह जो nomination का clause था article 331 में था कि president को अगर ऐसा लगता है कि anglo-indian community का presentation नहीं है लोग सभा लोग सभा के से रिलेड़ जो आर्टिकल है वो आर्टिकल 81 है वो आर्टिकल 81 है ठीक है वो है आर्टिकल 81 जिसमें हम composition of लोग सभा के बार में बाग करेंगे जो की बड़ा complex topic है लोगों के YouTube पे इस तरह के वीडियो नहीं है लेकिन मैं पहली बार इस तरह का वीडियो बना हो रहा है आपको कहीं नहीं मिलेगा ऐसा YouTube में इस तरह का वीडियो जिसमें एक्स्प्लेंग किया गया हूँ कि किस तरह से लोग सभा का composition होता है तो आर्टिकल 81 में आप देखोगी कि तीन clauses है आर्टिकल 81 1 2 & 3 आर्टिकल 81 1 के वी जो इह पार्ट में बात की गई है तो 530 व इस तरह के वन clause में सब clause में दिया हूँ है और 20 जो है एक्स्प्लेंग के वी में यह दिया हूँ है जैसा कि मैंने आपको एक्स्पेंग कर दिया अब आर्टिकल 81 के 2 में एक condition दी गई है एक close-up यह बताया गया है कि किस तरह से हर स्टेट को एक allocation दिया जाएगा लोग सभा म है तो उसमें किस तरह से स्टेट को होंगी तो पहली जो uniformity है वो बात की गई है और यह uniformity population की बैसे पर है यह uniformity में पहली जो आर्टिकल 81 का 2 का सरक्लॉज यह बताता है वो कहता है कि uniformity एमंग स्टेट वाइलोकेटिंग स्टेट इच स्टेट इन लोग सभा मतलब जब भी ह हमने के लिए स्टेट करते हैं कि आप जैसे यूपी हो यूपी को हम 80 सीट देंगे एमपी को हम 48 सीट देंगे यह हमने जो डिसाइड किया कि 80 सीट और 48 सीट कैसे हमने डिसाइड किया तो यह एक uniformity होनी चाहिए कि जिसकी जतनी population है उसी basis पे हम उसको उतनी सीट दें इस तर जादा यूपी में हर मिनिस्टर चाहता है कि यूपी में उसका ज्यादा इसको प्राइम मिनिस्टर कौन होगा यह यूपी डिसाइड करेगा यह इस वज़े से ही है क्योंकि population ज्यादा है और ऐसा बोला गया है कि uniform जो स्टेट छोटा होगा जैसे गोवा स्टेट चोटा है उस constituency की बात इसमें ऐसा है कि जैसे एक state होता है जैसे लोग समद सीट होती है जैसे इस figure में आप देख पा रहे है कि जैसे मार लीजए यह हमारा यूपी है हमारी यूपी में यह कोई जगह है जैसे मार लीजए कि यह अमेठी है और यह आप यह देख पा तो आप देख पाने हो कि जब हम यह टुकुड़े करते हैं किसी स्टेट के छोटी-छोटी कॉंस्टिट्वेंसी में टुकुड़े करते हैं तो इस यूनिट को आप यह लोग इनको बोला जाता है अब देख पाने हो कि जब यह बात किये गई article 81,2 बात किये हैं कि जब कॉंस्टिट्योट करेंगे कि किसी स्टिट्वेंसी घर्लींघ लिए जब बात हो तो यह डिसाइड क्या है कि उसमें uniformity होनी चाहिए कि जैसे अमेटी है आग रहा है और यह बना रहा है तो इन सब के population equal होनी चाहिए इनकी population equal हो और इनकी seeds भी equal हो या मतलब एक जसा हो कि आगर यह population जादा है तो इसमें दो सीट हो और इनका ratio जो हो population का इनकी population और यह जो number of seeds यह जो रिशी हो यह within state constant हो constant हो within throughout the state आप इसको कहोंगे throughout state जो है यह constant हो throughout state यह आपका constant होना चाहिए ठीक है population and number of seeds इसी तरह जब आप दो अलाग अलाग state की बात करते हो जैसे यह UP है यह MP है तो इसी तरह इसमें population और number of population and number of population and number of seeds जो है यह constant होनी चाहिए कि अगर UP के population इस समय 20 करोड है तो इसमें जो seeds 80 है तो इसी ratio में यहां पर भी population और उस का ratio यही 1 is to 4 इस तरह से जैसे 1 is to 4 आप guess कर लो तो इस तरह से इसमें भी 1 is to 4 आना चाहिए यह article 51 के clause 2 में ऐसा लिखा हुआ है कि uniformity बहुत complex है लोगों को नहीं समझ में आता है यह बात कि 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 uniformity की बात की जा रही है population uniformity की बात की जा रही है कि जब जिस तरह से मनी UP MP का इजांपल दे के बताया कि 20 करोड की population में 80 seat है तो उसी तरह इसमें भी ratio 1 is to 4 e आना चाहिए MP में इस तरह से पहला clause A बता रहा है इसमें यह बताया है कि population का क्या मतलब है population मतलब बताने की जरद क्यों थी क्यों कि उस समय सेंसस की बाते हो रही थी कि सेंसस की बाते होगा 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 सेंसस की बात आर्टिकल 1-3 के सब्सक्राइब जो वन क्लॉज है उसमें उसने क्या किया उसने जो आपके 2A जो 2A और 2B में परफलेशन जो बात की गई है उसको बताया कि क्या कौन से डेट को वो पनलब कौन सी सेंसस को माना गया है तो आप देख पा रहे हो कि किस तरह से यहां में मैंने यह लिखा हुआ है कि आर्टिकल 1 के जो एफटी 3 है इसके जो क्लॉज 1 है इसने बताया है कि 2A में जो पॉपलेशन वाट आया है उस पॉपलेशन में 1971 की सेंसस की बात की गई है अब आप कहा हुए कि अभी तो 2011 के सेंसस चल रही है लेकिन यह पुरानी उस जमाने में सेंस कि अब नाइटिन सेंसस के बाद से अंगली सेंसस को कॉंसीडर नहीं करेंगे हम इसी सेंसस के बेसेज़ पर पापलेशन बेसेज़ पर किस तरह से सेंसस के में सेंसस को कितनी सीट मिलेंगी और किस इंससस को कितनी सीट मिलें यह यह तो आगे इसको 42nd amendment में ऐसा बोला गया कि इसमें मैंने लिखा हुगा फ्रोजिन बाई 42 अमेंडमेंट 1976 तो यह फ्रीज कर दिया रहा था उसके बाद 84 अमेंडमेंट आया इसमें जब फ्रीज किया गया था तो इसको 2001 तक फ्रीज किया गया था लेकिन उसके बाद जब नेक्स्ट आया 84 अमेंडमेंट तो उसने क्या किया इसको 2001 पर आया था और इसने क्या किया कि इसको 2026 तक का यह एक्स्टेंड कर दिया कि अब यह जो है फ्रीज है यह 2026 तक रहेगा जैसे UP को 80 सीट MP को 40 सीट यह सब फिक्स रहेगा अब बदला नहीं जाएगा यह हजार दो हजार चबदल में तो अब जब बदला नहीं जाएगा इसका मतलब जब जब 2031 में अब जब सेंसेस होगी तो उससेंस में आप यह जब बदलेगा यह जो फ्रीज हटेगा तब ऐसा होगा कि जो आप यह देखते हों कि 550 से बढ़के यह लोगसाबाशी बढ़ तो बढ़ा तो बढ़ा तो बढ़ा तो बढ़ा तो बढ़ा तो इस तरह से आप कर जकते हो इसका सब के प्रेंट की बात की गई है इसमें बोला गया है कि जो वो डिसाइड गया गया कि ओर ऑजिनली इसा कर घे कि टिल टो थाउजन टक हंगी सेंसेस के basis पे जैसा कि देख पा रहे हूं कि मैंने लिखा है कि तिल 2000 उनेस सो इकतर की सेंसर को मानते हुए हमने अंडर अर्टिकल सोरी अंडर 42nd amendment 1976 में ऐसा बोला कि यह उनेस सो इकतर की सेंसर को हम बेस मानेंगे हम इसको रिफरेंस करेंगे और 2000 तक हम फिक्स रखेंगे कि जैसे योप को पहले आए पिचासी दी घए थी कि आपकी पिचासी कॉस्टिटीटीटीची होँगी तो वह आपकोrea कर दिया कि अब इस दी रहेंगी और उसके बाद क्या किया गया कि जो दूसरा अमेंडमेंट मेंड़ा दूसरा अमेंडमेंट आया 84 अमेंडमेंट जैसे 42nd एर 84 अमेंडमेंट आया 2001 में तो इसा किया गया कि अब जो है वो हमने पीरिड को एक्षेट कर दिया कि ठीक है 2026 तक क्या हुआ कि अब जो सेंसेस होगी डेट होगी वह अब रिफरेंस पदल दिया जाएगा क्योंकि बहुत टाइम हो गया था उनको लगा के 20 साल हो जो गया तो उन्होंने रिफरेंस बाना कि अब इस बेसिस पर हम उसके टुक्ड़े करकर के यूडिट बना बना के टेरिटोरियल कॉंसिट्योंसी बना देंगे कि हम देखेंगे चीजों को कि 2001 रेफरेंस पाइंट होगा कि उस समय जो सेंसस थी जैसे यूपी के सेंसस जो भी रही होगी तो उस सेंसस को बरावर बरावरापर हिस्सों में बाटके और इस तरह से आप for example समल लो और उसको वो इतनी रहेगी ठीक है 87 अमेंड में 2003 में ऐसा किया गया कि इतनी फिक्स कर दी गई और अब 2026 तक वह इतनी रहेंगे जैसे आप देख पाते हो कि अब भी लोगों को प्रॉब्लम क्या हो रही है अब लोगों को प्रॉब्लम यह और ऑप लोगों की यह देख रही है कि यह फ्रीज क्यों कर दिया गया कि ऐसा क्या था तो हुआ गया कि पहले पॉपलेशन के बैसे पे एपसल्यूट पॉपलेशन यहां पे है एवन बेबी भी मैटर करते हैं ऐसा नहीं है कि 18 साल का हो एडल डाल सकता हो या वोटर हो लेकिन बच्चे भी अगर किसी स्टेट में बिहार है बिहार की फैट्रिल्टी रेट जादा है और वहां पर बच्चे बहुत जादा हो गए तो वह कहेगा कि मेरी कौपलेशन के वैसे पे है तो मेरी सीट बढ़ा दो और उधर केरला ने बहुत सारी पॉपलेशन कंट्रोल टेक्निक लाइए और उससे क्या हुआ पॉ पॉपलेशन ऐसा मानते हैं कि 2026 तक इस्टेबिलेटी आजाएगी पॉपलेशन में तो तब आप तब की तब देखेंगी अभी 1970 के बेसिस पर हमने और लोग सबसेट कर दी हैं लोग सबसेट डिसाइड करती है टूए में और टूबी में जो कॉपलेशन के बेसिस पर अगरा में दोस्ना के यह ऐसा है कि मानली जहां अट्री से माइग्रेशन करके लोग आगरा चलेदा रहे हैं दो लात लोग यहां चले गए तो अब क्या होगा कि अगरा का बीशिट्योंची में ऐसा किया जाएगा कि इसके इसके बाउंडरी बढ़ाती जाएंगे तो इसक तो इस तरह से यह हमने किया है इसको और मैं कंटिनू करूंगा नेक्स वीजियो में